अब जो अगला लेक्चर है हमारा वो छोटा सा है, वो कि हम एग्जिस्टिंग Data से अरे कैसे बनाते हैं, यानी कि एक Data फ्रेम आपके पास है उससे आप कैसे अरेज क्रिएट कर सकते हैं। तो एग्जैक्टली मैं आपको यहाँ पे स्ट्रेट लेके जाता हूँ। अगर आप यहाँ पे देखें how to create an array from existing data, तो आप गौर करें कि आपके पास कोई भी एक Data सेट है, आप उसके अंदर जब स्लाइसिंग करते हैं तो उसके थ्रू ही आप बेसिकली कोई भी एक Data फ्रेम नया बना सकते हैं या नया Data बना सकते हैं। अब अगर इसकी बात की जाए तो हमारे पास जो बड़ा Data सेट है या कोई भी चीज़ हमारे पास बड़ी पड़ी हुई है, आप उसको डिफरेंट मेथड्स के थ्रू जो है वो यूटिलाइज कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ पे अगर मैं यहाँ पे making an array from a data और an other array, an other array, मैं यहाँ पे सिंपली ये लिखता हूँ और इसके ऊपर एक लाइन लगा देता हूँ ताकि ये थोड़ा सा सेपरेट रहे, like this. So we will see कि यहाँ पे मैं अरे बनाता हूँ एक N P dot A range, और इसकी रेंज मैं रखता हूँ ज़ीरो से लेके दो सौ बाईस तक, और जो फ़र्क है मैं इसमें पाँच का रख देता हूँ, just I am making an array. तो ये मेरे पास अरे होगी, ठीक है। तो ए मेरे पास एक अरे है, ज़ीरो से लेके दो सौ बीस तक इसके पास एलिमेंट्स हैं और ये सारी की सारी इसकी लेंथ है। अगर मैं इसकी लेंथ चेक करूं so you can have an idea कि हमारे पास लेंथ ऑफ ए जो है वो बेसिकली फोर्टी फाइव नंबर्स की है। अब मैं चाहता हूं इसमें से कुछ नंबर्स को एक अरे के अंदर कन्वर्ट करना, तो मैं सिंपली वही चीज़ array one is equal to I can actually slice from indexing. मैं चाहता हूं कि जनाब ये, अ, फॉर एग्जांपल चालीस से लेके जो पैंतालीस तक इंडेक्स है वहाँ तक आ जाए। और अगर आप गौर करें यहाँ पे अगर मैं अरे वन को प्रिंट करूँ तो this is how it works. Look, तो दो सौ, दो सौ पाँच, दो सौ दस, दो सौ पंद्रह और दो सौ बीस, लास्ट वाले पाँच आ गए। So this is how you can create an array from a data set. तो बेसिकली आप, अ, जो डिफरेंट Data सेट्स पांडास के Data फ्रेम है उनको भी यूटिलाइज कर सकते हैं टू मेकिंग एन अरे, लेकिन आप इस तरीके से भी यूज़ कर सकते हैं। आप स्टैक कर सकते हैं, जो मैंने लास्ट लेक्चर में भी आपको बताया था, हॉरिजॉन्टल स्टैक कर सकते हैं आप, वर्टिकल स्टैक कर सकते हैं और डिफरेंट और तरीकों से भी चल सकते हैं। अब अगर यहाँ पे मैं एक अरे बनाऊँ A is equal to N P dot array, और इसके अंदर मैं कोई भी one two three four five six seven इस तरीके से दे दूं, और मैं बी इज इक्वल टू कुछ इस तरीके से आपको दे देता हूं, और इसको बल्कि मैं कहता हूं आठ से ग्यारह, आठ नौ दस ग्यारह, आगे वाले भी खुद ब खुद आ जाएंगे because I am using GitHub Copilot and hopefully sometimes it shows that, sometimes नहीं देता तो खुद से भी करना पड़ जाता है। बारह तेरह चौदह, I think that's enough. Let me see, दोनों की लेंथ अगर बराबर है, एक दो तीन चार पाँच छः सात, दो चार छः सात, बिल्कुल बराबर है, ठीक है जी। तो अब हम क्या करते हैं, एक सी हमने चीज़ बनानी है, और अगर आप गौर करें यहाँ पे हमारे पास एक स्टैक का कमांड है, ठीक है, और वो है हमारे पास वर्टिकल स्टैक। तो मैं यहाँ पे N P dot V stack अगर करूँ, इसके अंदर मैं दोनों को ए और बी को रख सकता हूँ, और यहाँ पे सी इस तरीके से आ जाएगी, ठीक है। तो ये हमारे पास किस तरह स्टैक हो गई है, वर्टिकली। और इसी पे मैंने आपको कॉन्कैटिनेशन का भी बताया था लास्ट टाइम, ठीक है। सो हॉरिजॉन्टल स्टैक अगर आपने करना है तो आप सिंपली क्या करेंगे, हॉरिजॉन्टली भी उसको स्टैक कर सकते हैं। वो कैसे, आपने सिंपली इसी को कॉपी करें, मैं यहाँ पे इसको प्रिंट करता हूँ और यहाँ पे डी कर देता हूँ, यहाँ पे भी डी कर देता हूँ। Let's see कि हमारे पास यहाँ पे जो हॉरिजॉन्टल स्टैक था, वर्टिकल स्टैक था, इसे हॉरिजॉन्टल स्टैक करते हैं, एंड here you go, ये हॉरिजॉन्टली स्टैक हो गई है। ये वही कॉन्कैटिनेशन है जो मैंने एक्सेस जीरो और वन पे आपको बताई थी। I can give you that again here. अगर आप गौर करें तो हमने यहाँ पे कॉन्कैटिनेट किया था, अगर आप, आ, आपको याद है यहाँ पे, तो let me see, let me see, मैं इसको थोड़ा सा जूम आउट करता हूँ। हमने कॉन्कैटिनेशन यहाँ पे परफॉर्म की थी, I remember the last day, और here we go, ये है, ठीक है। तो हमने कॉन्कैटिनेट किया था, एक्सिस बताए थे, ठीक है। तो हमारे पास आप इसको स्टैकिंग के थ्रू भी कॉन्कैटिनेट कर सकते हैं, and this is how it works. Okay, तो ये हमारे पास जनाबे वाला आप दूसरे तीसरे बेस के ऊपर डिफरेंट किस्म की एरेज को बना सकते हैं। ऑब्वियसली आप इसको डी को रीशेप कर सकते हैं अपनी मर्जी में भी, स्टैकिंग के बाद भी आप अपनी मर्जियाँ चला सकते हैं। जैसे D is equal to D dot reshape, और मैं इसको रीशेप देता हूँ टू बाई सेवन की, क्योंकि चौदह हैं तो टू बाई सेवन होंगे। तो डी को मैं यहाँ पे प्रिंट करता हूँ and you can see it's coming as like this. तो आप टू बाई सेवन को और किस तरीके से रीशेप कर सकते हैं, you have to think about that. तो आप इस तरीके से बेसिकली डिफरेंट किस्म की एरेज को स्टैक करके एक नई एरे भी बना सकते हैं, which is very useful whenever you are working on NumPy arrays. अब numpy arrays जब आप इस पर काम कर रहे होते हैं, टेंसर्स आपको बहुत आसान लगते हैं। जिसको numpy की नहीं समझ आएगी उनको टेंसर की नहीं समझ आएगी, और फिर टेंसर फ्लो एक लाइब्रेरी की नहीं समझ आएगी, और उससे आगे फिर जो पाई टॉर्च है उसकी नहीं समझ आएगी। सो जस्ट इसको नंबर्स गेम की तरह देखें और इंशाल्लाह हम आगे आगे आहिस्ता आहिस्ता बढ़ते जा रहे हैं।